हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। A very very good morning. पर धूप देख के बिल्कुल भी आपको लग नहीं रहा होगा कि ये गुड मॉर्निंग है। तो फ्रेंड्स, आज है संडे, तो संडे होता है हमारे गार्डन का अपडेट वीडियो और एक तरीके से terrace garden का ओवरव्यू भी होता है। तो मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जो उन्होंने कहा है कि आपने पिछले दो बार से जो है garden overview नहीं दिया या अपडेट वीडियो नहीं दिया, तो आज का वीडियो हमारा अपडेट वीडियो है। और मैं अभी आपको बता दूं, अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े आठ से नौ के बीच में होगा और ये देखिए कितना तेज़ धूप हो चुका है और आप सोच सकते हैं कि दोपहर में क्या हालत हो रही होगी हमारे यहाँ की। तो बहुत ही तेज़ धूप है और बिल्कुल काम करने का तो बिल्कुल दोपहर में मन भी नहीं हो रहा है, लेकिन किसी तरीके से सेट करके मैं काम कर लेती हूँ। तो मैं सेंटर गार्डन गार्डन से स्टार्ट कर रही हूँ। तो देखिए वही अभी सारे हमारे जाफरी खिल रहे हैं। तो देखिए पिछली बार जब मैंने आपको terrace garden का ओवरव्यू दिया था तो कितने अच्छे से डॉग फ्लावर ने bloom किया था, अब सारे स्पेंड हो रहे हैं। तो गार्डनिंग में ये काम जो है फ्रेंड्स लगातार करने वाला होता है। तो देखिए अब ये bloom हो चुके हैं, अब मुझे इनको कट करना है। अगर मैं इनको कट नहीं करूँगी तो ये नेक्स्ट ब्लूमिंग नहीं करेंगे। डॉग फ्लावर हमारे अप्रैल तक चल जाते हैं अगर इतनी तेज़ गर्मी ना हो तो, मतलब जिस हिसाब से अभी है तो बिल्कुल दो महीने बाद और तेज़ हो जाएगी। अगर इतनी तेज़ ना हो, ठीक ठाक रहे तो उस मौसम तक ये चल जाते हैं। तो आप भी ये काम कर सकते हैं, कटिंग कर सकते हैं इनकी, जितने भी स्पेंड फ्लावर्स हैं उनको कट करते रहिए। और नीचे में हमारे देखिए फिर से वही डॉग फ्लावर है। देखिए अभी सुबह के साढ़े आठ हो रहे हैं, लेकिन धूप थोड़ी सी खिल चुकी है तो हमारे कुछ गजानिया bloom हो चुके हैं, कुछ bloom होते रहते हैं, मतलब दोपहर तक बहुत अच्छे से bloom हो जाते हैं। तो इस तरीके से हमारा सेंटर गार्डन कंप्लीट हो रहा है। और इधर देखिए ये सारे हमारे क्रिजेंथेमम जो नीचे में थे वही हैं, तो एज यूजुअल है, कुछ खास नहीं है। और ये देखिए ये मुझे आपको दिखाना था। देखिए मैंने आपको जब लास्ट वीडियो शेयर किया था तो मैंने बताया था जब february_month में क्या क्या काम मैंने करने हैं और क्या आपको करने हैं। उसमें देखिए मैंने बताया था सारे कि मैंने जो है ब्रांचेस कट कर दी थी, जो लगी लगी सी ब्रांचेस इनको खाद वगैरह दे के और फिर से तैयार किया था। और देखिए विद इन टू वीक्स हो रहे होंगे और अगर आप पिछला वीडियो देखेंगे तो आपको बिल्कुल एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि मैंने कब काम किया था। और टू वीक्स में देखिए इन्होंने फिर से हमारा गमला भर लिया है। तो ये काम अभी भी आप कर सकते हैं, आप कर लीजिए अगर आप पिटूनिया में चाहते हैं कि लगातार ब्लूमिंग होती रहे। तो ये एरिया हमारा ऐसे कंप्लीट हो रहा है। और इसके बाद में इधर तो सारे हमारे डहेलिया लगे हैं जो कि पूजा के लिए भी हम लोग लेते रहते हैं और कटिंग करते रहते हैं, क्योंकि कुछ स्पेंड भी होते हैं। फ्लेम वाइन बहुत ही अच्छी लग रही है जो कि मैंने लास्ट ईयर लगाई थी। तो ये बहुत ही खूबसूरत तरीके से bloom हो रहा है। पता नहीं आपको दिख रहा है या नहीं, मुझे कैमरे में बिल्कुल भी फ्रेंड्स जब मैं धूप में शूट करती हूँ ना तो मुझे कुछ भी नहीं दिखता है। तो ये देखिए, और ये सारे तो हमारे पिटूनिया हैं, इनकी मैंने ब्रांचेस कट नहीं करी थी फ्रेंड, काम बहुत ज़्यादा था तो मैंने इनको छोड़ दिया, चलिए जैसे चलते हैं चलने देते हैं। और उधर वाले देखिए ये सारे हुला पूप पिटूनिया हैं, तो सबके नाम होते हैं फ्रेंड्स। जो देखिए साइड में इस तरीके से वाइट लिए होते हैं इनको हुला हुप पिटूनिया बोलते हैं, इनको स्टार पिटूनिया बोलते हैं। इसी तरीके से हमारे एक ग्रांडीफोरा वैरायटी होती है पिटूनिया की, पिटूनिया की बहुत सारी वैरायटी होती है। तो यहाँ पे देखिए ये सारा कुछ ऐसा ही है, अभी कुछ खास चेंजेस नहीं हुए हैं।
और यहाँ देखिए हमारे नीचे में जो है काफ़ी अच्छे से इन्होंने कैलेंडुला ने हमारे जो है पॉट को भर लिया है। मैंने पिछली वीडियो में दिखाया था कितना खाली था हमारा पॉट, लेकिन मैंने पिंचिंग कर करके इनको देखिए पूरा पॉट को इन्होंने कवर कर लिया है। और जो यहाँ पे सेम की बेल लगी थी वो करीबन उसका लाइफ साइकिल पूरा हो चुका था, तो मैंने उनको हटा दिया है क्योंकि मैं लौकी की बीज लगा रही हूँ, वो बिल्कुल तैयार हो जाएगी, इसलिए थोड़ा सा स्लाइस करने के लिए मैंने ये छोड़ा हुआ एरिया। मैं यहीं पर लौकी की बेल लगाने वाली हूँ। और ये देखिए फिर से डॉग फ्लावर जो है ब्लूम कर चुके हैं, मुझे इनको कट करना है क्योंकि आप मैं दिखाऊँ आपको, देखिए इन सब में सीड्स पॉट बनने लगते हैं। अगर आपने सीड पॉट रहने दिया तो ये फिर ब्लूमिंग नहीं करेंगे। और ये देखिए हमारे इस समय ना सबसे अच्छा ये एरिया मुझे लग रहा है क्योंकि यहाँ पे एक साथ सारे हमारे डहेलिया ब्लूम करे हैं। और कुछ तो एकदम पास पास मैंने भी ध्यान नहीं दिया, कटिंग सब मिसमैच हो गई। मैंने सोचा था अलग अलग लगाऊंगी, लेकिन देखिए सब आसपास में ही सब एक जैसी ही कटिंग्स लग गई हैं। और ये सारे पिटूनिया हैं जिनको मैंने ब्रांचेस कट नहीं की थी। आप डिफरेंस आप देख लीजिए, उसकी ब्रांचेस कैसी हैं और इसकी ब्रांचेस कैसी हैं, ये कितनी लैगी हो चुकी हैं। तो बिल्कुल अगर आपके पास समय है और आप कर सकते हैं तो आप ये काम ज़रूर करिए। तो ये देखिए इधर भी ऐसा ही है, कोई ख़ास चेंजेस नहीं हुआ है। एक हमारा जो है डबल पिटूनिया ब्लूम करा है, ये देखिए ये वाला थोड़ा क्रीमिश और वाइटिश पे है, ये पिंक लिए हुए वाइट है। तो इधर ये सारे हमारे डहलिया हैं और बहुत खूबसूरत खूबसूरत से, मुझे तो डहलिया भी बहुत पसंद है। ये देखिए। और नीचे में अगर मैं आऊँ तो मैं आपको दिखाऊँ कलंचों की क्या हालत है। आ, ये देखिए अब इसमें बडिंग काफ़ी अच्छे से हो गई है। देखिए कटिंग के थ्रू ग्रो किया हुआ प्लांट जब ब्लूम करता है तो बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। ये देखिए इस तरीके से हमारी ये कलंचों की पूरी लाइन है। और जो नए फ्लावर ब्लूम करें उनको भी मैं दिखा देती हूँ। और ये देखिए ऐसे हैं, ये ऐसे हैं। तो यहाँ कुछ खास चेंजेस नहीं। हाँ येलो मेरा जो है ये डहलिया ब्लूम करा है, ये मैंने लिया था और लकीली मुझे पिछले दो साल से मैं प्योर येलो ढूंढ रही थी, वो मुझे मिल नहीं रहा था। लकीली इस बार मुझे मिल गया। ये देखिए प्योर येलो कलर है। और नीचे में देखिए ये हमारे कितने खूबसूरत लग रहे हैं बेल्स, या फिर इनको डेजी भी बोलते हैं। देखिए कितने खूबसूरत खूबसूरत इंग्लिश डेजी, तो बहुत ही खूबसूरत तरीके से इन्होंने ब्लूम किया है। और ये सीड्स हमारे हैं गोविंद भाई के, तो देखिए बहुत ही खूबसूरत। पिछली बार मैंने इनके सीड्स लिए थे अपने लोकल मार्केट से, तो वो बहुत अच्छा रिस्पांस मुझे नहीं मिला था, पर ये सीड्स से मैं बिल्कुल सेटिस्फाइड हूँ। और काफ़ी अच्छा कलर है, वो सारे कलर मुझे वाइट में मिले थे और सिंगल पेटल एकदम थे। और ये देखिए हमारे पेंजी भी ब्लूम होने लगे हैं, बहुत अच्छे से ब्लूम हो रहे हैं। और ये एरिया हमारा बिल्कुल ऐसे ही ख़त्म हो रहा है। और मुझे वाटर गार्डन का भी बहुत सारा काम करना है। और इसी के साथ में देखिए ये हमारे पॉपी हैं, और ये पॉपी सेल्फ सीडलिंग हुई है क्योंकि मैंने कोई भी इस बार पॉपी के सीड्स नहीं डाले थे। और क्योंकि आपने देखा होगा पिछली वीडियो में, पिछले साल के वीडियो में यहाँ पे पॉपी लगाए हुए थे, तो जिसकी वजह से शायद रेन की वजह से या पानी डालने की वजह से सारे पॉपी के सीड्स शायद यहाँ कलेक्ट हो गए और सारे के सारे यहीं पर निकले हैं। कुछ निकले उधर भी थे पर मैंने उनको हटा दिया क्योंकि मैंने वहाँ पर प्लांट्स लगाने थे, तो इसलिए मैंने उनको हटा दिया था।
और ये पैसीफ्लोरा किसी ने मुझसे पूछा था कि इसमें फ्रूट्स आते हैं, तो फ्रेंड्स बिल्कुल आपको दिख भी रहे होंगे फ्रूट्स, और काफ़ी हार्वेस्ट भी मैंने कर लिया, पर मैं इसको नहीं खा पाती, बहुत ही ज़्यादा खट्टा होता है और बिल्कुल इसका जूस वगैरह भी बनता है, पर मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं अपने स्टाफ को दे देती हूँ, उनको खट्टा बहुत पसंद है तो वो ही लोग खाते हैं। काफ़ी खट्टा होता है, सिट्रिक बहुत ही ज़्यादा होता है, इसी से इसमें विटामिन सी बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप सर्च करेंगे गूगल पे तो आप देखेंगे पैसीफ्लोरा, पैसी पैशन फ्रूट जो होता है बहुत ही हाई न्यूट्रिशन वैल्यू इनके साथ इनके में होती है। तो ये बिल्कुल अब हार्वेस्ट के लिए तैयार है। तो मैं इनको तोड़ती नहीं हूँ, ये खुद ब खुद जब पक जाते हैं ना तो ये ड्रॉप कर जाते हैं, तो फिर मैं उनको ले लेती हूँ। और इधर में सब कुछ वैसा ही है, जैसे ही ब्लूम हमारे ये कलर वाले क्रिसेंथेमम करेंगे एनुअल वाले, वो मैं आपको दिखाऊंगी। अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। चलिए नीचे में बहुत अच्छे से खूबसूरत से कुछ प्लांट्स जो हैं वो हमारे ब्लूम किए हैं, उनको भी फटाफट से देख लेते हैं। और इधर अभी ऐसा कुछ भी नहीं दिखाने के लिए। हाँ, नेक्स्ट जब मैं ओवरव्यू दूंगी तो यहाँ पर ये आपको क्रिसेंथेमम नहीं नज़र आएंगे, आपको यहाँ पे नज़र आएंगे हमारे एडेनियम। तो चलिए हम नीचे चल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, नीचे स्टेयर्स उतरते ही मेरे ये आइस प्लांट लगे हैं। ये आपको ब्लूमिंग नहीं नज़र आ रही क्योंकि ये दोपहर के ग्यारह बारह बजे के करीब में ब्लूम होते हैं। तो मैं आपको पिक जो है साइड में दे दे दूंगी, उसको आप देख लीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये ब्लूम होते हैं। तो ये हमारे आइस फ्लावर हैं। और ये देखिए यहाँ पे सारे रोजेस थे, तो उनकी मैंने कल साफ़ सफाई की हुई है। देखिए काफ़ी अच्छे से ये ब्लूम कर रहे हैं, पर मैंने ना इनकी लीव्स को कम कर दिया है और थोड़ा सा खाद वगैरह दे दिया है, क्योंकि मैंने बताया है इस समय बेसल सूट्स आपको रोज़ पे बहुत ध्यान देने वाली बात है, क्योंकि सारे प्लांट्स में बेसल सूट आ रहे होंगे और इसी के साथ में जो सकर्स होते हैं वो भी ग्रो कर रहे होंगे, तो वो भी आप ध्यान कर लीजिए। तो देखिए मैंने सारे की लीव्स ऑलमोस्ट जो है हटा दी है और ब्लूमिंग भी अच्छी खासी चल रही है, ऐसा नहीं है कि ब्लूमिंग नहीं है। तो ये एरिया देखिए इस तरीके से अभी आपको खाली खाली लग रहा है क्योंकि मैंने इनकी सारी लिप्स को कट कर दिया है। तो चलिए एक दूसरे साइड में चलते हैं। और ये देखिए हमारा सेंटर गार्डन, जिसको मैंने काफ़ी अच्छे से खाद वगैरह दिया था, अभी जब ऊपर में किया था तभी मैंने ये पिटूनिया में भी काम किया था। काफ़ी अच्छे से ये ब्लूमिंग करने लगे। मुझे इंतज़ार है कि जब ये मेरा पूरा टेरेस सेंटर गार्डन भर लेंगे, जैसा कि लास्ट ईयर था। और ये वाला आप पेटूनिया देखिए तो बहुत ही ज़्यादा नंबर्स में इन्होंने ब्लूमिंग की हुई है, बहुत ही नंबर्स में। और ये टेरेस मैं पूरा नहीं दिखा सकती हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही गंदगी है। आप लोग हमेशा बोलते हैं आपका टेरेस बहुत साफ़ रहता है, तो ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, मैं दिखा देती हूँ कि हमेशा ही साफ़ रहता है। जब आप काम करते रहते हैं ना तो कुछ गंदगियाँ भी होती रहती हैं, तो बहुत ज़्यादा गंदगी है इस टाइम। तो चलिए जो ब्लूम्स की मैंने बात की थी वो दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हमारे इम्पेशंस हैं, कितने बढ़िया लग रहे हैं। आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसे लग रहे हैं। देखिए कितने प्यारे, कितने खूबसूरत, पूरे गमले को उन्होंने भरा हुआ है। अभी भी मैंने जिसकी बात की थी ना, जिसके लिए मैं स्पेशली यहाँ पे आई हूँ, अभी मैंने वो प्लांट नहीं दिखाया है आपको, तो मैं, मेरा मन नहीं माना ये इम्पेशन को भी दिखाने से। और इसके बाद में आप ये देखिए, ये रहा वो मास्टरपीस मेरा, और थोड़ा सा ऊपर है फ्रेंड्स, इसलिए आपको शो नहीं हो रहा होगा शायद, पर मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ। देखिए पूरा इन्होंने भर लिया है अजेलिया, मेरा लवली प्लांट, पूरा एकदम इन्होंने पूरा गमला भरा हुआ है। पूरे प्लांट्स पे आपको वाइट वाइट से फ्लावर्स और रेड रेड से फ्लावर्स नज़र आ रहे हैं ना, तो बिल्कुल आप काउंटिंग नहीं कर सकते हैं। मुझे बहुत दिनों से इंतज़ार था कि एक साथ ब्लूम करें, बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये ब्लूम कर रहे हैं। और इसी के साथ में मेरा पीच कलर का भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट लग रहा है। खैर ये एक साल पुराना है, वो तो हमारे दो से ढाई साल पुराने हो चुके हैं, पर ये दो प्लांट हमारा पिछले साल का है, तो इसमें इतनी अच्छे से ब्लूमिंग नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छे से ब्लूमिंग है। तो ये एरिया देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। खैर इनकी भी हमको जगह चेंज करना है, ये भी मेरे साथ में एक बहुत बड़ा, क्योंकि धूप बहुत तेज़ हो रही है, अजेलिया इतनी धूप नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं, तो अब मुझे इनको यहाँ से हटाना है, इनकी जगह पे एक्जोरा लगाने हैं। तो बिल्कुल उनकी भी मैं थोड़ा सा रिपोर्टिंग वगैरह कर लूँ, उनकी कटिंग वगैरह कर लूँ, खाद दे लूँ, उसके बाद में वो यहाँ पर आ जाएंगे अजेलिया की जगह, और अजेलिया थोड़े से शेड में आ जाएंगे। और ये देखिए हमारे जो कैना लिली हैं, ये सारे देखिए काफ़ी अच्छे से ग्रोथ पकड़े हुए हैं। कुछ बल्ब्स हमारे समर वाले भी मैंने लगाए हुए हैं, वो हैं। और इधर में ऐसा भी कुछ भी नहीं है जो मैं आपको दिखा सकूँ दिखा सकूँ। हाँ, कुछ एक एडेनियम आप देख लीजिए, जैसे मैंने रिपोर्ट किया, कटिंग कर दी है, इनकी सारी की रिपोर्टिंग कर दी है। तो ये काम आप भी बहुत जल्दी कर लीजिए, एडेनियम का बिल्कुल अब समय आ जाएगा, जैसे ही मार्च होगा इनमें ब्लूमिंग स्टार्ट हो जाएगी। आ, आप ये काम कर सकते हैं। और कुछ एक हमारे देखिए गुड़हल भी ब्लूम करने लगे हैं, और इधर अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। और इसी के साथ में देखिए फ्रेंड्स, एकदम जब हम एंट्रेंस पॉइंट पे आते हैं तो देखिए ये सारे गजानिया कितने खूबसूरत तरीके से ब्लूम कर रहे हैं। सॉरी, गजानिया नहीं, जीरेनियम। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना ये सारे geranium, colour different different colour में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और इसी के साथ में देखिए मैं कल सफाई कर रही थी तो मैंने रेनोकुलस को उठा के अभी यहाँ पे रखा क्योंकि इनको मुझे खाद देना है। तो ये पिंक, ये येलो और ये एकदम इस तरीके वाले, ये भी पिंक ही हैं, थोड़ा सा डार्क कलर है इनका। तो ये हमारे हो गए। और ये जो मैंने लास्ट परचेज़ आपको दिखाई थी अपनी नर्सरी की, तो देखिए इसमें भी बहुत अच्छे से ब्लूमिंग होने लगी, काफ़ी ग्रीन लीव्स है। अभी अभी मैंने इनको शावरिंग की है तो काफ़ी अच्छे से ये भी ब्लूम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स अभी कुछ ऐसा है गार्डन मेरा, और आपको गंदगी भी काफ़ी अच्छे से नज़र आ रही होगी। मट्टी रखी है स्टरलाइज होने के लिए, ये मट्टी हमारी तैयार हो गई है समर के लिए, इनको बस मुझे पैक करके रखना है। तो फ्रेंड्स बहुत सारा काम हो चुका, वीडियो भी थोड़ा लंबा ही हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, इन खूबसूरत से पिटूनिया के फ्लावर और अपने सेंटर गार्डन को देखते हुए मैं अपने वीडियो को कर रही हूँ स्टॉप। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.